पच्पन लोकसभा अंबेटकर नगर के जलालपूर विदान सभा में उत्तर प्रदेश के उकमुखे मंत्री दिनेश शर्मा ने जनसभा को संबोधित किया साथ में जिला अध्यक कपिल देव वर्मा सांसद हरियों पांडे और जिला अध्यक शिवनायक वर्मा मिथलेश तुरपाठी या नेंद्र पांडे उफ छोटे पांडे आज दिवांश पैट्रोल पम के मालिक अरविंद पांडे भाजपा में सैकडों की संख्या में हुए भ देश शर्मा ने 2014 के चुनाव को बताते हुए कहा पूरे उत्तर प्रदेश में उनका सपना ठूटेगा और उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार से पांच चरणों में चुनाव हुए हैं पांचवां चरण कल है मैं समझता हूं कि आने वाले समय में जो 23 मई होगी इस गटबंगन के गटबंगन की आखरी तिती होगी 23 मई के पास सपा बसपा का खटबंधन शुरूब होगा और कांगरे सपा और बसपा एक दूसरे को चुनावती दिखाई देती भी दिखाई पड़े अभी मायोती जी का एक बयान आया था कि अगर गटबंधन का ओट एक जगहां आता है तो हम ज्यादा तर सीटे जीतेंगे तो इ कले जी ने अपनी समाजबादी पार्टी का समर्पण बोजन समाज पार्टी में कर दिया है इसलिए कांगरे सपा और बसपा एक दूसरे का दुस्वन बनके 2022 के चुनाव के लिए वो तैयारी करेंगे और मुझको लगता है कि ये इनका राजनेतिक जो विरासत है उसकी समा अगतिके अंतिम दिन चल लहें धन्वाद